तो दोस्तों अगर आपके पास भी है Redmi Note 7 Pro या फिर Redmi Note 7 या फिर Redmi Note 7S और दोस्तों आप यूज कर रहे हैं अभी तक MIUI 11, तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी की बात है। जो भी लोग यहाँ पर MIUI 11 यूज कर रहे हैं और यहाँ पर आपके डिवाइस में होगा इसमें एंड्रॉयड 9 पाई, लेकिन दोस्तों अब यहाँ पर बहुत ही जल्दी अपडेट आने वाला है आप सभी के लिए MIUI 12 का, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा MIUI 12 के साथ में एंड्रॉयड 10 का सपोर्ट। तो यहाँ पर क्या कुछ आपके लिए खास मिलने वाला है और क्या कुछ खास रहने वाला है आप सभी के लिए, तो ये सभी चीज़ें मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही बताऊंगा कि Redmi Note 7 Pro, Redmi Note 7 और Redmi Note 7S के यूजर्स को कब यहाँ पर MIUI 12 का अपडेट देखने को मिलेगा और यहाँ पर क्या आपको एंड्रॉयड 10 का अपडेट कौन से वाले अपडेट के बाद में देखने को मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले आपने इस वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं इसमें जो MIUI 12 का जो क्लोज बीटा रोम है वो इसमें फ्लैश किया जा रहा है अलग अलग डिवाइसों में। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो चाइना का क्लोज बीटा रोम आया है Redmi Note 7 Pro के लिए और Redmi Note 7 के लिए और Redmi Note 7S के लिए, तो उसमें यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिला है एंड्रॉयड 10 का सपोर्ट। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर इसी के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं इसमें अपडेट आ चुका है चाइना के क्लोज बीटा रोम का, जिसे आप फ्लैश कर सकते हैं कस्टम रिकवरी के थ्रू। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको बूट लोडर वगैरह अनलॉक करना पड़ता है, तो कस्टम रिकवरी इंस्टॉल करनी पड़ती है। तो मैं बिल्कुल सलाह नहीं दूंगा कि आप ये सब कीजिए अगर आप एक नॉर्मल यूजर हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आपको बग्स वगैरह बहुत सारे देखने को मिलते हैं। अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि मैं अपने Redmi Note 7 Pro में जो MIUI 12 का क्लोज बीटा रोम इंस्टॉल करके दिखाऊं, तो आप मुझे कमेंट में बता दीजिएगा, तो मैं आपको शो कर दूंगा। लेकिन दोस्तों फिलहाल जो आप ये वाली वीडियो देख रहे हैं ये मेरे एक फ्रेंड की वीडियो है जिसका नाम है वाई टी आर टेक। तो ये थोड़ा सा मैंने क्लिप उनकी वीडियो से लिया है उनकी परमिशन से। तो अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर इस अपडेट के बारे में। और यहाँ पर दोस्तों जो क्लोज बीटा रोम है चाइना की, उन सभी के लिंक्स यहाँ पर मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अब अगर बात करते हैं यहाँ पर Redmi Note 8 Pro की, तो यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर Redmi Note 8 Pro के लिए जो अपडेट आया है चाइना के क्लोज बीटा रोम का, उसका नाम है अट्ठाईस चार बीस। और यहाँ पर जो आपको जो लास्ट में दिख रहा है ना, ये है एंड्रॉयड 10। और जैसा कि यहाँ पर एम आई मिक्स 2 है ना, इसमें यहाँ पर नाइन पॉइंट ओ दिख रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका मतलब ये है कि यहाँ पर आपको मिल रहा है एंड्रॉयड 9 का सपोर्ट। ऐसे ही दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पर Redmi Note 7 और Redmi Note 7S की, तो Redmi Note 7 और Redmi Note 7S में जो अभी फ़िलहाल अपडेट चल रहा है चाइना क्लोज बीटा रोम का, उसका नाम है अट्ठाईस चार बीस। और यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 10 का सपोर्ट देखने को मिल चुका है। जी हाँ दोस्तों, इससे आप खुश हो सकते हैं कि जब ये MIUI 12 आपको इंडिया में देखने को मिलेगा तो यहाँ पर दोस्तों आपको MIUI 12 के साथ में एंड्रॉयड 10 का सपोर्ट भी देखने को मिलने वाला है, जो सबसे खास बात रहने वाली है इस अपडेट के बारे में। और साथ ही दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर Redmi Note 7 Pro के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Redmi Note 7 Pro में भी इस समय अपडेट चल रहा है अट्ठाईस चार बीस का, और यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 10 का ही सपोर्ट देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों अब जो न्यू अपडेट चल रहे हैं उसका जो अपडेट आ चुके हैं चाइना क्लोज बीटा के, वो आ चुके हैं तीस चार बीस के। लेकिन दोस्तों इसमें यहाँ पर जो Redmi Note 7S, Redmi Note 7 और Redmi Note 7 Pro शामिल नहीं है। यहाँ पर केवल जो Redmi Note 5 और Redmi Note 5 Pro के लिए ये अपडेट आया है तीस चार बीस का। और यहाँ पर अभी जो Redmi Note 5 Pro के लिए है वो केवल एंड्रॉयड 9 का ही सपोर्ट देखने को मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बहुत सारी डिवाइस है जिनके लिए जो क्लोज बीटा की रोम्स आ चुकी हैं। अगर दोस्तों आपका डिवाइस का बूट लोडर अनलॉक है और यहाँ पर आप को कस्टम रिकवरी के बारे में ज्ञान है तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप जाकर फ्लैश कर सकते हैं और अपने डिवाइस में यहाँ पर MIUI 12 का मज़ा उठा सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं यहाँ पर जो बग्स होंगे और जो अन्य चीज़ें होंगी उसके बारे में आप पहले सोच लीजिएगा। साथ में दोस्तों ये एक चाइनीज़ रोम है तो यहाँ पर आपको चाइनीज़ लैंग्वेज देखने को मिलेगी थोड़ी बहुत। साथ में यहाँ पर आपको गूगल ऐप्स नहीं मिलते हैं तो वो आप अलग से इंस्टॉल कर सकती हैं, उसमें इतनी कोई बड़ी बात नहीं रहती है। अब दोस्तों अगर बात करते हैं यहाँ पर इन लिंक्स की कि आपने डाउनलोड कहाँ से करना है, तो दोस्तों मैं आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप जाइए वहाँ पर आप सर्च कर लीजिए अपने डिवाइस के रोम को, सबसे लास्ट में आप चेक कर लीजिए। इस प्रकार से ये सबसे लास्ट में आ गया। तो यहाँ पर जिन डिवाइसों के जो अपडेट होंगे जो आ रखी है रोम, आपने सबसे लेटेस्ट वाली रोम डाउनलोड कर लेनी है और डाउनलोड करके आराम से रिकवरी मोड में जाकर फ्लैश कर सकते हैं अगर आपके डिवाइस का बूट लोडर वगैरह अनलॉक है। लेकिन दोस्तों अगर आप वेट करना चाहते हैं तो दोस्तों वेट कर लीजिए, वो सबसे फ़ायदा रहने वाला है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर ये जो MIUI 12 है ये ग्लोबली लॉन्च हो जाएगा, उसके दो हफ्ते के अंदर अंदर ये इंडिया में लॉन्च हो जाएगा। उसके बाद में आपके लिए जो बीटा वर्जन वगैरह आ जाएगा तो जिसे आप डायरेक्ट फ्लैश कर सकते हैं विदाउट किसी बूट लोडर को अनलॉक किए हुए। दोस्तों फिलहाल तो आज की वीडियो में ये थी पूरी की पूरी information Redmi Note 7, Redmi Note 7S और Redmi Note 7 Pro के अपडेट के बारे में। दोस्तों आपने ऐसी ही इन्फॉर्मेशन के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, साथ में पास वाली बेल आइकन पर भी प्रेस कर देना है।